तो स्वागत है आप सभी का Tech Study ITI channel पर। इसमें आप देखिए असम राइफल्स में जो नोटिफिकेशन आया है वैकेंसी का, उसके ऊपर ये पूरी डिटेल में वीडियो है। तो अगर आप भी इसमें जाना चाहते हैं, बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको इसमें जाने के लिए, तो Assam rifles dot G O V dot in इस वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना है। कैसे करेंगे, कैसे वहाँ वेबसाइट का फॉर्मेट कैसा है, क्या है, वो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। इससे पहले यहाँ देख लीजिए वैकेंसी का पूरा डिटेल। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, थोड़ा सा जूम करके देखेंगे हम लोग, तो ये जो वैकेंसी आपकी क्या है, लास्ट डेट इसमें जो है एलिजिबल कैंडिडेट्स के लिए क्या है, वो 25 अक्टूबर है सबसे पहले। और फॉर्म की स्टार्ट डेट कितनी है, 11 सितंबर 2021। एप्लीकेशन सिर्फ ऑनलाइन मोड से लिए जाएंगे और ये कोई भी अप्रेंटिस या कोई ऐसी जॉब नहीं है टेम्प्रोरी, ये एक परमानेंट जॉब है। तो इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए। और कैसे अप्लाई करना, टोटल पोस्ट कितनी, 1230, क्या योग्यता होनी चाहिए, वो सारी चीज़ हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपको अप्लाई कैसे करना है, सबसे पहले देखिए आपको अप्लाई करना है ऑनलाइन मोड में। कैसे करना है वो हम लोग वीडियो का लास्ट में एक बार देख लेंगे वेबसाइट पर जाकर। वहाँ आपको अप्लाई करने के बाद जो है आपको पेमेंट करना है। पेमेंट कैसे होगा, एसबीआई बैंक काउंटर से एसबीआई हो सकता है या आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। इसके बाद जो आपका सिलेक्शन होगा, अप्लाई कर दिया आपने, इसके बाद candidate while reporting for PST, जब आप फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए जाएंगे तो आपको ओरिजिनल कॉपी जो पेमेंट रिसिप्ट के ले जानी होगी फॉर ऑफिशियल रिकॉर्ड के लिए, ठीक। इसके बाद की जो फर्दर इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको दी जाएगी थ्रू ईमेल या एसएमएस। यहाँ पे अगर बात करें एप्लीकेशन फ़ी कितनी होगी अप्लाई करने के लिए, तो जनरल एंड जो ग्रुप बी पोस्ट है, ग्रुप बी के लिए कितनी है, दो सौ रुपये है। और जो ग्रुप सी पोस्ट है उसके लिए कितनी, हंड्रेड रुपीज़ है। तो आगे पोस्ट हम लोग देख लेंगे क्या है। फ़ी जो है आपको ऑनलाइन डिपॉजिट करनी किसमें, इसमें in favour of H Q D J R recruitment branch Shillong ten at S B I Laitkor branch, I F S C code है S B I N triple zero thirteen double eight three. इसमें आपको करनी है। अगर आप S C S T caste से बिलोंग करते हैं या फीमेल हैं या एक्स सर्विस मैन हैं तो आपसे कोई भी फीस नहीं ली जाएगी, कोई भी फीस चार्ज नहीं की जाएगी। अगर फ़ीस आप एक बार पे कर देते हैं तो कोई फ़ीस आपको किसी भी परिस्थिति में वापस नहीं की जाएगी। यहाँ पे अगर सेंटर की बात करें, जो फिजिकल स्टैंडर्ड आपका टेस्ट होगा, पी एस टी जिसको हम बोलते हैं, पी ई टी बोलते हैं, तो वो टेस्ट आपको जो है वो कुछ सेंटर्स यहाँ पे दिए हैं, वहाँ पे कंडक्ट होगा, वहाँ आपको जाना होगा। पहला है दीफू आसाम, इसके बाद है कार्बी आंगलोंग आसाम, बी है आपका देखिए H Q D J R Shillong Meghalaya में, एक है Jorhat N E F A gate Assam में, सिलचार मासिमपुर आसाम में और लोखरा तेजपुर आसाम में। यहाँ आपको जाना पड़ेगा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए। कैंडिडेट अगर आप रिजर्वेशन चाहते हैं ये सारी चीज़, तो आपको उसका जो सर्टिफिकेट है वो आपको प्रॉपर फॉर्मेट में वहाँ पे कॉम्पिटेंट अथॉरिटी को, जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से बना हो, वो आपको रिपोर्टिंग टाइम पे वहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में देना होगा। इसके बाद बात करें candidate seeking relaxation in physical standard, height, weight, chest, इन सब में अगर आपको चाहिए तो उसके लिए भी आपको जो आपका फॉर्मेट है वो वहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। Only a single application per candidate will be accepted through online mode, multiple application accept नहीं किए जाएंगे। ठीक, इसके बाद अगर बात करें कि आपका एज क्राइटेरिया क्या रखा गया है, तो एज क्राइटेरिया यहाँ पे क्या रखा है, वो यहाँ पे जो डेट ऑफ बर्थ है, मैट्रिकुलेशन जो आपका सर्टिफिकेट होगा वहीं से name and date of birth वही आपका रिकॉर्ड माना जाएगा। मोबाइल या अदर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जो हैं वो बैन रहेंगे, रैली में आप वो चीज़ लेके नहीं जा सकते अपने पीईटी के टाइम पे। इसके बाद यहाँ हम बात करेंगे पोस्ट किसकी किसकी कितनी है और उसके पहले फिजिकल स्टैंडर्ड आपका कितना होना चाहिए। तो यहाँ पे एज लिमिट देखिए दिया हुआ है 18 से 23 साल, यानी 1 अगस्त 2021 जो है कट ऑफ टाइम दिया हुआ है। तो यहाँ पे कैंडिडेट जो होगा अगर वो 1 अगस्त 1998 से 1 अगस्त 2003 के बीच में उसकी डेट ऑफ बर्थ है, अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अकॉर्डिंग टू छूट आपको कैटेगरी मिल जाएगी, जैसे भी कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग आपको छूट मिल जाएगी। जो आपका फिजिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए वो सभी कैंडिडेट के लिए कितना होना चाहिए, 170 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए आपकी, 80 सेंटीमीटर नॉर्मल चेस्ट होना चाहिए मेल के लिए, एंड 85 सेंटीमीटर होना चाहिए आफ्टर आफ्टर एक्सपेंशन, एक्सपेंड करने पे 85 सेंटीमीटर होना चाहिए। इन केस ऑफ अगर आप गढ़वाली, कुमाऊनी या गोरखा या डोगरा इन सबसे बिलोंग करते हैं तो आपका 165 है, साथ में 78 है, 83 है। The minimum height for all candidate belonging to S T scheduled tribe वो 162.5 सेंटीमीटर है। वेट अकॉर्डिंग टू हाइट आपका होना चाहिए for male and female both. अब यहाँ पे बात कर लेते हैं physical standard test for Naib Subedar bridge and road rifleman का। ये तो हो गया आपका एक्सरे असिस्टेंट हो गया, हवलदार हो गया, राइफल। यहाँ पे देखिए पोस्ट बहुत सारी है, फिटर सिग्नल है, राइफलमैन लाइनमैन है, इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक है, बार्बर है, राइफलमैन मेल सफाई कर्मी, हवाल हवलदार है, हवलदार सर्वेयर है, वारंट ऑफिसर है, ठीक है। एक आपका मैकेनिक का भी है, देखिए इंस्ट्रूमेंट रिपेयर मैकेनिक का है। इसी तरह अगर यहाँ पे बात करें राइफलमैन इलेक्ट्रीशियन, राइफलमैन मसालची, वारंट ऑफिसर है, राइफलमैन फीमेल सफाई है, तो इन सब का अलग क्राइटेरिया दिया हुआ है। अब यहाँ अगर और डिटेल में आप नोटिफिकेशन ज़रूर देखिएगा वेबसाइट पे जाके। अब यहाँ पे अगर ट्रेड की बात करें हम लोग तो ट्रेड क्या क्या हो सकता है, तो सबसे पहले अगर पीईटी में आप देखेंगे पीईटी में क्या क्या होगा आपका। मेल कैंडिडेट के लिए 5 किलोमीटर रनिंग है, कितने 24 मिनट्स में। फीमेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर रनिंग है, कितना 8.30 मिनट में, एक्सेप्ट लद्दाख रीजन। अगर आप लद्दाख रीजन से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए मेल कैंडिडेट के लिए 1.6 किलोमीटर रन करना है 6.30 मिनट में, फीमेल के लिए 800 मीटर रन करना है 4 मिनट्स में। एक अंडरटेकिंग सर्टिफिकेट होगा फीमेल कैंडिडेट से कि जो board of officer before undergoing PET that she is not pregnant, एक आपको अंडरटेकिंग देनी होगी अगर आप शादीशुदा हैं या ऐसा कुछ है उस केस में।
इसके बाद क्लर्क्स एंड जो पीए हैं उनके लिए क्या है कि उनके लिए एक स्किल टेस्ट होगा पीए के लिए, जो कि आपका रिटन टेस्ट के साथ ही कैरी किया जाएगा। अब रिटन टेस्ट की यहाँ बात करें, जो रिटन टेस्ट है वो हंड्रेड मार्क्स का होगा। जो जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है उनके लिए thirty five percent passing mark होना चाहिए और जो S C S T O B C है उनके लिए thirty three percent passing mark रखा है। अगर आप एन सी सी हैं तो आपको वहाँ पे फाइव मार्क्स का N C C C certificate five marks का, बी पे तीन मार्क्स का और ए पे दो मार्क्स का आपको बेनिफिट दिया जाएगा। रिटन टेस्ट जो होगा वो उसमें जो लोग क्वालिफाई होंगे आगे स्किल टेस्ट के लिए, जो कि ट्रेड टेस्ट भी होगा आपका मेडिकल एग्जामिनेशन के साथ साथ, तो फोर टाइम्स यानी जितनी पोस्ट है बारह सौ तीस पोस्ट है तो उसके four times each and every trade में जितनी पोस्ट होगी उसके फोर टाइम्स जो कैंडिडेट होंगे वो क्वालिफाई माने जाएंगे। इसी तरह से अगर ट्रेड टेस्ट की बात करें, जो ट्रेड टेस्ट होगा उसमें टेक्निकल ट्रेडमैन का personnel other than clerk PA trade conducted before undergoing detailed medical examination, no marks will be awarded for trade या स्किल टेस्ट। जो स्किल टेस्ट होगा उसका कोई नंबर नहीं मिलेगा। The candidate declared pass in trade test will only be undergoing to medical test. जो ट्रेड टेस्ट है, रिटन टेस्ट के बाद जो ट्रेड टेस्ट होगा उसमें कोई मार्क नहीं मिलेगा, सिर्फ क्वालिफाई करना रहेगा आपको। अगर आप क्वालिफाई करते हैं तभी आप मेडिकल के लिए आगे जा पाएंगे। मेडिकल एग्जामिनेशन जो स्टैंडर्ड है उसके अकॉर्डिंग होगा। उसके बाद फाइनल एक मेरिट लिस्ट आएगी जिसके बेसिस पे आपको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। पे स्केल अप्लीकेबल होगा जो असम राइफल्स पर्सनल का, वो आपको पे स्केल मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे कुछ ट्रेड्स जो दिए हैं उनमें आप देख लीजिए। ट्रेड जैसे एक है आपका ट्रेड ब्रिज एंड रोड, उसमें मेल एंड फीमेल दोनों कर सकते हैं अप्लाई। इनिशियल पोस्ट क्या है, नायब सूबेदार। डिप्लोमा होना चाहिए इसमें आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में। देखिए सब चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। मैट्रिक होना चाहिए, साथ में डिप्लोमा होना चाहिए। ट्रेड क्लर्क में क्या है, आपको इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। कंप्यूटर टाइपिंग में आपकी इंग्लिश टाइपिंग पैंतीस वर्ड और हिंदी टाइपिंग तीस वर्ड होनी चाहिए। ट्रेड पर्सनल असिस्टेंट में बोथ मेल एंड फीमेल होने चाहिए। इसमें आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए, साथ ही साथ आपका स्किल टेस्ट एंड वही टाइपिंग टेस्ट आपका होगा। इलेक्ट्रिकल Fitter सिग्नल में क्या होना चाहिए, आपका टेंथ क्लास पास होना चाहिए with science side, math and English subject जो है वो होना चाहिए। एज लिमिट कितनी, अट्ठारह से तेईस साल। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि डिटेल में पूरा बता रहे हैं इसमें। लाइनमैन फील्ड के केस में देखिए क्या है, टेंथ पास होना चाहिए, साथ में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में एक सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी ITI होना चाहिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से। ट्रेड इंजीनियरिंग इक्विपमेंट मैकेनिक के केस में भी आप देखिए टेंथ पास होना चाहिए, साथ में ITI होना चाहिए इंजीनियरिंग इक्विपमेंट मैकेनिक ट्रेड में। इसी तरह इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक के केस में आप देखेंगे कि टेंथ पास होना चाहिए, साथ में आपका ITI होना चाहिए motor mechanic from a recognise institute, जो इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक व्हीकल है उस केस में आपके पास मोटर मैकेनिक में ITI होना चाहिए। इसी तरह और यहाँ पे आप देखेंगे और जो ट्रेड्स हैं आपके, जैसे इंस्ट्रूमेंट रिपेयर है, इसमें आपके पास क्या होना चाहिए, ITI होना चाहिए इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक में, या इंस्ट्रूमेंट जो मैकेनिक आपका ट्रेड है उसके केस में आपके पास ITI होना चाहिए। ट्रेड व्हीकल मैकेनिक की अगर बात करें तो आपके पास ITI होना चाहिए किसमें, Vehicle mechanic, motor mechanic vehicle है जो ट्रेड है उसमें आपके पास आईटीआई होना चाहिए, सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए हैं ट्रेड्स। ट्रेड अपहोल्स्टर है, इसमें भी आपको आईटीआई होना चाहिए, साथ में टेंथ पास होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन में आपके पास इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई होना चाहिए, साथ में टेंथ पास होना चाहिए। प्लम्बर में भी देखिए, प्लम्बर से आपको आईटीआई पास होना चाहिए और टेंथ क्लास भी पास होना चाहिए। सर्वेयर की बात करें, सर्वेयर ट्रेड भी आईटीआई में होता है, वो आपके पास होना चाहिए। फार्मासिस्ट की अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए फार्मेसी में। इसी तरह एक्सरे असिस्टेंट में आपको रेडियोलॉजी या रेडियोलॉजी टेक्नीशियन जो है उसमें डिप्लोमा होना चाहिए। इसके बाद एक फीमेल सफाई है, टेंथ क्लास पास होना चाहिए आपको। बार्बर है, उसमें भी आपको टेंथ क्लास पास होना चाहिए। मसालची, मेल सफाई, ये सब उसमें आपको टेंथ क्लास पास होना चाहिए। यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट आप देख सकते हैं किसकी कितनी है। आंध्र प्रदेश में है, अंडमान निकोबार की है, आंध्र प्रदेश की है, अरुणाचल प्रदेश में है। आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं कहाँ कहाँ कितनी पोस्ट है। आपको एक ही एप्लीकेशन देना है किसी एक लोकेशन के लिए। तो जहाँ आप पोस्टिंग चाहते हैं, आंध्र प्रदेश हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, आसाम हो गया, बिहार का भी है इसमें देखिए, बिहार हो गया, चंडीगढ़ है, छत्तीसगढ़ है, दादर एंड हवेली है, दिल्ली में भी पोस्ट है, ठीक, गोवा, गुजरात, तो केरल, कर्नाटक आप देख सकते हैं, झारखंड में भी पोस्ट है, जम्मू एंड कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, हरियाणा है, ठीक है। तो इन डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन में देखिए डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड्स की अलग अलग पोस्ट है, वो आप देख सकते हैं। उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई करिएगा। वहाँ पे नोटिफिकेशन पहले पूरा देखिएगा डिटेल में, फिर आप अप्लाई करिएगा। लक्षद्वीप, मध्य प्रदेश में भी देखिए पोस्ट है, महाराष्ट्र है, उड़ीसा है, पुडुचेरी है, पंजाब है, मेघालय है, राजस्थान, ठीक, सिक्किम, तमिलनाडु, तेलंगाना, ठीक है। उत्तर प्रदेश में भी देखिए पोस्ट है, टोटल कितनी 98 पोस्ट है। उत्तराखंड में टोटल 5 पोस्ट है, वेस्ट बंगाल में 50 पोस्ट है, ठीक है। इस तरह से आपको देख के अपने अकॉर्डिंग आप वहाँ पे अप्लाई कीजिएगा। ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है वो हम ज़रूर इस पर एक हम वीडियो बना देंगे, कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है असम राइफल्स के लिए। हम उसकी वेबसाइट आपको ओपन करके दिखा देते हैं। आपको इस वेबसाइट पे जाना है। ये है Assam rifles dot G O V dot in online app. इस पर आप जब जाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का एक यहाँ पे पहले एक नोटिफिकेशन मिलेगा। इसको आपको क्या करना है, यहाँ पे अपनी डिटेल्स आपको फिल करनी है। मेल है तो मेल, इसके बाद आपको डोमिसाइल सेलेक्ट करना है अपना, आप कहाँ के हैं। डोमिसाइल सेलेक्ट करने के बाद आपको ट्रेड यहाँ पे सेलेक्ट करना रहेगा, आप किस ट्रेड के लिए अप्लाई कर रहे हैं। वेबसाइट थोड़ी सी स्लो है तो थोड़ा टाइम लग सकता है आपको, कोशिश करिए आपका इंटरनेट अच्छा हो या आप बेटर होगा कैफ़े वगैरह से अप्लाई करें तो थोड़ी आसानी होगी। हम काफ़ी देर से इसमें सर्च कर रहे थे, वेबसाइट काफ़ी स्लो चल रही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको डोमिसाइल सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको किस ट्रेड के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो सेलेक्ट करना रहेगा। देन आपको अपनी कास्ट, किस सेक्शन से आप बिलोंग करते हैं, इसके बाद यहाँ जैसे आप यस कर देंगे तो यहाँ पे आप यस कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें चूज करने के बाद यहाँ पे ये असम राइफल्स आप ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट रैली 2021-22 ये सेलेक्ट रखेंगे।
इसके बाद ये करके आपको I agree पे क्लिक करना है। I agree click करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, उसको आपको डिटेल में फिल कर देना है। मैं जल्दी ही इस पर एक फुल डिटेल में वीडियो बना दूंगा, अगर इसी वीडियो में बताते हैं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो जल्दी इस चैनल पे आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी डिटेल में कैसे आपको फॉर्म सबमिट करना है असम राइफल्स में। तो तब तक चैनल पे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और शेयर भी करते रहिए वीडियो को, और लोगों को भी सब्सक्राइब करने बोलिए जिससे कि सभी की हेल्प हो सके। Thank you very much.